Hello everyone, I Pooja Sharma welcome you all at Future Series Institute. स्वागत है आप सभी का हमारी डेली लाइव क्लासेस में। डेली लाइव क्लासेस में साइंस की क्लास में मैं आपको पढ़ा रही हूँ और आज जो हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है सेल। इससे पहले टिश्यू टॉपिक हम कर चुके हैं, आज जो हम स्टार्ट करेंगे इट इज सेल। तो देखते हैं सेल क्या है। Cell is the smallest structural and fundamental unit. Cell क्या है? स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल यूनिट है। स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल क्या समझते हैं इन दो टर्म से हम? सबसे पहले आता है स्ट्रक्चरल। एज यू नो जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं सभी की बॉडी किससे मिलके बनी है? सेल से मिलके बनी होती है। ओके, तो सेल क्या है? स्ट्रक्चर जो बन रहा है पूरा उसका बेसिक है, बेस क्या है उसका? सेल है। इसीलिए हम क्या कह सकते हैं, स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चरल यूनिट है। एंड सेकंड क्या है? फंडामेंटल। फंडामेंटल या फिर फंक्शनल भी इसे हम कह सकते हैं। ऐसा हम क्यों कहते हैं? बिकॉज एक जो एडवांस्ड लिविंग बीइंग है, यानी कि हम ह्यूमन बीइंग की बात करें, ह्यूमन बीइंग में जितनी भी प्रोसेसेस होती हैं वो सभी एक सिंगल सेल के अंदर भी कैरी आउट होती है। क्या कहा मैंने कि एक पूरी ह्यूमन बॉडी में जितनी प्रोसेसेस होती है सभी की सभी इस एक सेल में होती है, इसीलिए इसे फंडामेंटल यूनिट कहा जाता है। सारे कैसे प्रोसेसेस लाइक डाइजेशन है, न्यूट्रिशन है, एब्जॉर्प्शन है, एक्सक्रीशन है, रेस्पिरेशन है, ये सभी की सभी प्रोसेस एक पूरी ह्यूमन बॉडी में भी होती है एज वेल एज एक सेल में भी पाई जाती है। इसीलिए हम क्या कह रहे हैं इसे स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल यूनिट कह रहे हैं। नेक्स्ट देखिए कॉम्प्लेक्स माइक्रोस्कोपिक यूनिट। ये कॉम्प्लेक्स है क्योंकि आपको पता है सेल अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, लाइक डीएनए भी इसी के अंदर है, माइटोकॉन्ड्रिया इसके अंदर है, काफी सारे ऑर्गेनल्स इसके अंदर है, कितनी सारी प्रोसेसेस इसके अंदर होती है। इट मींस क्या है, ये एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। एंड माइक्रोस्कोपिक, माइक्रोस्कोपिक मींस बहुत छोटा, यानी कि बिना माइक्रोस्कोप के इसे देख पाना नामुमकिन है हमारे लिए, इसीलिए क्या है ये कॉम्प्लेक्स है और माइक्रोस्कोपिक है। Then discovered by Robert Hooke in 1665। अगर सेल की हिस्ट्री की बात करें तो इसे डिस्कवर किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था 1665 में। बट उसने जो सेल डिस्कवर की थी it is a dead cell. वो क्या थी? डेड सेल थी in piece of a cork. Piece of a cork. Cork आप सभी को पता है, कॉर्क क्या होता है? जो पेड़ होता है उसकी छाल से बना होता है, ओके, उसे हम कॉर्क कहते हैं। तो ये कॉर्क क्या है? डेड था, ठीक है। तो उसने क्या किया था, एक कॉर्क के अंदर सेल देखी थी। इसका मतलब उसने सबसे पहले जो सेल देखी वो डेड सेल थी। उसे क्या नजर आया था? एक हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर नजर आया था, और वो हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर ये यहाँ आप देख सकते हैं, डेड सेल्स ऑफ कॉर्क। सबसे पहले उसने इस टाइप की सेल्स को देखा था।
एंड उसने क्या नाम दिया इसे? Cellula. Cellula is a Greek word, cellula is a Greek word. तो उसने सेलुला से क्या नाम दिया इसे? It is a cell. And cellula का बेसिक मीनिंग क्या होता है? अ रूम। लाइक उसे छोटे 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 रूम्स नजर आ रहे थे, इसीलिए हम क्या कह सकते हैं, उसने क्या नाम दिया? सेलुला। सेलुला का मतलब छोटे छोटे रूम्स हैं, इसीलिए उसने सेलुला से सेल नाम उसने दे दिया। नेक्स्ट देखते हैं, कॉर्क एक डेड सेल है, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। Living cell by Antony van Leeuwenhoek. सबसे पहले लिविंग सेल किसने डिस्कवर किया? लिविंग सेल डिस्कवर किया एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने। जो एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक है, इन्होंने क्या किया था, पॉन्ड वाटर पे ये रिसर्च कर रहे थे। तो रिसर्च करते टाइम इन्होंने पॉन्ड वाटर के अंदर स्मॉल स्मॉल ऑर्गेनिजम्स को देखा, ठीक है। ये स्मॉल सेल्स थी जो क्या कर रही थी, मूवमेंट कर रही थी। तो जब उन्होंने देखा कि ये मूवमेंट कर रही है, ये माइक्रोस्कोपिक चीज क्या है, तो जब उन्होंने एग्जामिन किया तो उन्होंने क्या बताया कि रॉबर्ट हुक ने जो सेल डिस्कवर किया था वो डेड था और उसका जो लिविंग पार्ट है वो ये वाला है, लिविंग इस टाइप का नजर आता है। यहाँ आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं। सबसे पहले उसने कैसे डिस्कवर किया था, फाइटोप्लैंक्टन्स थे। फाइटोप्लैंक्टन्स, प्लैंक्टन्स मींस जो पानी के ऊपर तैरते रहते हैं, ओके, पानी में तैरने वाले। एंड फाइटो मींस प्लांट, यानी कि फोटोसिंथेटिक। तो उन्होंने सबसे पहले फोटोसिंथेटिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को देखा था जो कि फाइटोप्लैंक्टन्स इस तरीके के दिखते थे और ये क्या थी, लिविंग सेल थी। तो एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने सबसे पहले क्या देखी थी, लिविंग सेल को देखा था। तो यहाँ पे देखिए आपके पास में कितनी सारी चीजें आ गई है। हर एक लाइन, हर एक लाइन आपको कुछ ना कुछ बता रही है। पहला क्या है, स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर है, ठीक है ना, smallest structural and fundamental unit. दूसरा देखिए कॉम्प्लेक्स माइक्रोस्कोपिक यूनिट होती है, अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स है ये। देन रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था 1665 में किया था एंड एक डेड सेल उसने देखी थी, ओके। देन कॉर्क क्या है, एक डेड सेल है। लिविंग सेल किसने डिस्कवर किया, एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने डिस्कवर किया था, ठीक है। कहाँ डिस्कवर किया था उसने, पॉन्ड वाटर में डिस्कवर किया था। चलते हैं आगे। Next is cell theory. Cell theory क्या है, सेल थ्योरी दी किसने थी, क्यों दी थी, देखते हैं। सेल थ्योरी बाय किसने दी थी, Schleiden and Schwann. Schleiden and Schwann नाम के दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने की सेल थ्योरी दी थी। सेल थ्योरी क्या कहती है, देखिए, all organisms are of one और मोर सेल। जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं एक या एक से ज्यादा सेल से मिलके बने हैं। अब जो एक सेल से बने हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम यूनिसेलुलर का नाम देते हैं। ओके, यूनिसेलुलर क्या होते हैं, जो कि केवल एक सेल से मिलके बने हैं। एंड जो मोर सेल से मिलके बने हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, we call them multicellular, यानी कि जो मल्टी सेलुलर है वो एक से ज्यादा सेल से मिलके बने हैं। इसका मतलब कि छोटे से छोटा ऑर्गेनिज्म भी सेल से ही बना होता है, वो एक सेल का भी हो सकता है, एक से ज्यादा सेल का भी हो सकता है। ओके, यूनिसेलुलर और multicellular. Then new cells arise from pre existing cells. New cells जो है वो पुरानी सेल से ही बनी है, लेकिन ये जो स्टेटमेंट है ये स्टेटमेंट इन दोनों ने नहीं दिया था, ये दिया था रुडोल्फ विरकाउ ने। जो रुडोल्फ विरकाउ थे, ही इज अ साइंटिस्ट, उन्होंने क्या किया था, एक अमेंडमेंट किया था सेल थ्योरी में। सेल थ्योरी में अमेंडमेंट किया, क्या अमेंडमेंट था कि जो न्यू सेल्स हैं वो हमेशा प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही मिलके बनी होती है। जो प्री एग्जिस्टिंग सेल्स है वही किसमें टूट जाती हैं, न्यू सेल्स में टूट जाती हैं, न्यू सेल्स का फॉर्मेशन वो करती हैं। तो ये थी हमारी सेल थ्योरी। अब न्यू सेल्स का फॉर्मेशन करती है हम कैसे कह सकते हैं, डायग्राम देखिए, किसका डायग्राम है, अमीबा है। Amoeba is a unicellular single cell होता है। ओके, तो अमीबा में हमने देखा है रिप्रोडक्शन कैसे होता है। पेरेंट सेल है, न्यूक्लियस डिवाइड होता है। सबसे पहले न्यूक्लियस डिवाइड होने को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं कैरियोकाइनेसिस। ओके, कैरियोकाइनेसिस इसे हम कहते हैं। देन साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है, सेकंड पे क्या है, साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा, इसे हम कहते हैं साइटोकाइनेसिस। ओके, तो जब न्यूक्लियस डिवाइड होता है उसे कैरियोकाइनेसिस कहते हैं, बिकॉज ग्रीक वर्ड है आपका कैरियन, ग्रीक वर्ड है कैरियन, ठीक है, जिससे कि क्या है, nucleus. Greek word karyon means nucleus, इसीलिए इसे कैरियोकाइनेसिस यानी न्यूक्लियस का टूटना कैरियोकाइनेसिस कहलाता है। एंड साइटोप्लाज्म का टूटना, साइटोप्लाज्म का डिवाइड होना साइटोकाइनेसिस कहलाता है। एंड फाइनली दो डॉटर सेल्स में ये रिजल्टेड होती है, ठीक है, दो न्यू डॉटर सेल्स ये फॉर्म कर लेता है। तो हम क्या कह सकते हैं, जो न्यू सेल्स आई हैं वो पुरानी सेल से ही डिराइव्ड होती हैं। ओके, चलते हैं आगे। On the basis of structure and components, on the basis of structure and components cell को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला है प्रोकैरियोटिक, दूसरा होगा यूकैरियोटिक। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं प्रोकैरियोटिक क्या है और क्यों इसे इस बेसिस पे डिवाइड किया है। Pro and karyotic, karyotic word फिर मैं कह रही हूं आपको न्यूक्लियस के लिए आया है, because karyon, karyon is a Greek word जिसका मतलब है न्यूक्लियस, तो karyotic means nucleus and pro, pro means primitive, ठीक है, प्रिमिटिव यानी कि पुराना।
प्रिमिटिव टाइप की न्यूक्लियस जिस सेल में पाया जाता है, प्रिमिटिव टाइप का, पुराने टाइप का न्यूक्लियस जिसमें पाया जाता है उसे हम प्रोकैरियोटिक सेल कहते हैं। अब वो कैसा होता है न्यूक्लियस ये भी हम देखेंगे। यहाँ देखिए सबसे पहले इसकी साइज की बात करते हैं। साइज इसकी वन टू टेन माइक्रोमीटर दे रखी है और माइक्रोमीटर क्या होता है? Ten to the power minus six. Okay, ten to the power minus six metre को हम माइक्रोमीटर कहते हैं। It is of one to ten micrometre, one to ten micrometre का ये होता है। देन न्यूक्लियस की बात करें, not well defined and known as nucleoid, ये वेल डिफाइंड नहीं होता है, ओके, और इसे न्यूक्लियोइड का या वेल डिफाइंड क्यों नहीं होता है? बिकॉज जो न्यूक्लियस है यहाँ पे उस पे मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है, मेम्ब्रेन नहीं पाई जाएगी तो जो इसका जेनेटिक मटेरियल है वो साइटोप्लाज्म में बिखरा हुआ रहेगा, साइटोप्लाज्म में तैरता हुआ नजर आएगा, ठीक है, इसीलिए डिफाइंड नहीं होता है एंड न्यूक्लियोइड इसे हम कहते हैं। सिंगल सर्कुलर क्रोमोसोम, क्रोमोसोम क्या है? जेनेटिक मटेरियल है, जो हमारा डीएनए है। डीएनए हमेशा क्रोमोसोम की फॉर्म के अंदर रहता है। तो क्रोमोसोम की बात हम करें तो यहाँ पे एक सिंगल डीएनए और सर्कुलर फॉर्म में पाया जाता है। Then membrane bound organelles absent, जितने भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स है सब एब्सेंट होते हैं, यानी कि जिन भी एंजाइम से किसी भी फंक्शन की जरूरत है वो सारे केमिकल साइटोप्लाज्म में ही पाए जाते हैं, कोई अलग से यहाँ पे कोई वैक्यूल, माइटोकॉन्ड्रिया, कोई ऑर्गेनेल यहाँ पे नहीं होता है। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स एब्सेंट होते हैं। एग्जाम्पल क्या है? एक बैक्टीरियल सेल, यहाँ आप देख सकते हैं एक बैक्टीरियल सेल है, इसमें आपको बाहर की तरफ नजर आ रही है plasma membrane, then cell membrane आपको नजर आ रही है। अंदर देखिए ये जो जेनेटिक मटेरियल है ये यूं ही बिखरा हुआ है, इसका मतलब इसका न्यूक्लियस वेल डिफाइंड नहीं होता है। ओके, प्रोकैरियोटिक की बात कर ली हमने। नेक्स्ट देखते हैं यूकैरियोटिक क्या होता है। Eukaryotic, Eu means advanced, Eu means advanced, या फिर आप ट्रू भी कह सकते हैं इसे। Okay, true and karyotic means nucleus same. तो जिसके अंदर एडवांस टाइप का या फिर ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है उसे यूकैरियोटिक सेल हम कहते हैं। देखिए size 5 to 100 micrometer, size क्या है इसकी? 5 टू 100 माइक्रोमीटर होती है। न्यूक्लियस कैसा है इसका? Well defined and surrounded by nuclear membrane. Nucleus इसका वेल डिफाइंड होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से डिफाइंड होता है इसका न्यूक्लियस, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर एक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसे हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। ओके, सो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या बनाती है? इसे वेल डिफाइंड बनाती है। क्रोमोसोम की बात करें तो क्रोमोसोम मोर देन वन, वहां एक ही था एंड सर्कुलर था, यहाँ कैसा है? लीनियर है। कैसा है? लीनियर है। वहां सर्कुलर था, यहाँ लीनियर है, वहां एक था और यहाँ पे एक से ज्यादा प्रेजेंट होते हैं।
Membrane bound organelles are present. Membrane bound organelles यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। सारे जितने भी ऑर्गेनल्स हैं, आइदर दे आर माइटोकॉन्ड्रिया और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी और वैक्यूल, जितने भी ऑर्गेनल्स हैं वो यहाँ पे आपको प्रेजेंट मिलेंगे। ओके, तो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स यहाँ प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल देखें तो हम एक human cell, humans are eukaryotes. Humans क्या है? यूकैरियोट्स है। तो ह्यूमंस के अंदर जो सेल्स पाई जाती हैं वो किस टाइप की होती है? यूकैरियोटिक टाइप की होती हैं। मल्टी सेलुलर मोस्टली, और जो यूकैरियोटिक टाइप के हैं प्रोकैरियोटिक्स ओनली यूनिसेलुलर होते हैं। प्रोकैरियोटिक्स ओनली यूनिसेलुलर होंगे, बट यूकैरियोटिक्स में कुछ ही यूनिसेलुलर होते हैं, बाकी सारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं। तो यूकैरियोटिक की बात आए वहां पे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स पाए जाएंगे। प्रोकैरियोटिक की बात करें तो प्रोकैरियोटिक के अंदर क्या है, वहां पे ओनली यूनिसेलुलर ही पाए जाते हैं। कंटेन ऑर्गेनल्स, इनमें ऑर्गेनल्स होते हैं लाइक गोल्जी बॉडीज है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, प्लास्टिड्स हैं। तो इनको हम आगे डिस्कस करेंगे कि क्या होते हैं ये ऑर्गेनल्स। चलते हैं आगे। यहाँ पे कुछ आपके लिए फैक्ट्स हैं। अब ये फैक्ट्स क्या हैं देखिए। Ostrich egg, ostrich egg is the largest cell. Ostrich egg एक लार्जेस्ट सेल है। अगर आपको लार्जेस्ट सेल देखना है तो आप एक ऑस्ट्रिच एग को देख सकते हैं। अप्रॉक्स 170 mm, ठीक है, कितना है? 170 mm, 170 मिलीमीटर का ये होता है। देन माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ, स्मॉलेस्ट सेल 0.1 माइक्रोम, ठीक है ना। क्या बात कर रहे हैं हम, माइकोप्लाज्मा क्या है? स्मॉलेस्ट सेल है, यानी बैक्टीरिया से भी स्मॉल है माइकोप्लाज्मा, ठीक है। स्मॉलेस्ट सेल है 0.1 माइक्रोम की है। एंड पीपीएलओ से आप क्या समझते हैं? It's pleuro pneumonia like organism, pleuropneumonia like organism इसका दूसरा नाम है। तो ये दोनों नाम से आपको मिल सकता है, माइकोप्लाज्मा भी, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म के नाम से भी आपको ये मिलेगा। ये स्मॉलेस्ट सेल होती है, even smaller than bacterial cell, 0.1 micron की ये होती है। ओके, यहाँ आपको स्ट्रक्चर भी नजर आ रहा है माइकोप्लाज्मा का, देख लीजिए। इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, सेल के अंदर ही क्या है, राइबोसोम्स हैं और आपका आरएनए डीएनए ये सब कुछ आपको बिखरा हुआ मिलेगा। Then each cell has smaller components called organelles. हर एक सेल में कुछ स्मॉलेस्ट कंपोनेंट्स और पाए जाते हैं, स्मॉलर यूनिट्स और पाई जाती हैं, जिन्हें हम ऑर्गेनल्स का नाम देते हैं। और ये ऑर्गेनल्स अपने फंक्शन के लिए स्पेसिफिक होते हैं। Okay, the cell has three main part. एक सेल में तीन मेन पार्ट पाए जाते हैं। ओके, क्या है?
एक सेल में तीन मेन पार्ट पाए जाते हैं, जिसमें पहला है आपका cell membrane, then cytoplasm and nucleus. ठीक है, क्या क्या है? सेल के हमेशा तीन मेन पार्ट है जो प्रोकैरियोटिक में भी होंगे और यूकैरियोटिक में भी होंगे। वो क्या है? एक cell membrane, cell membrane must है बिकॉज सेल मेम्ब्रेन क्या करती है? सेपरेट करती है सेल को फ्रॉम एनवायरमेंट। ठीक है, तो ये कंपलसरी है। यहाँ पे साइटोप्लाज्म दोनों में पाया जाएगा। अब यहाँ लिखा है which contain smaller components called organelles. तो ये ऑर्गेनल्स केवल यूकैरियोटिक के केस में होते हैं। ओके, ऑर्गेनल्स केवल यूकैरियोटिक के केस में होते हैं, प्रोकैरियोटिक के केस में नहीं होंगे। लेकिन साइटोप्लाज्म तो दोनों में ही होगा, इसीलिए साइटोप्लाज्म क्या है? मेन कंपोनेंट है। एंड द न्यूक्लियस, अब न्यूक्लियस वहां पे न्यूक्लियोइड है, डिफाइंड हो डिफाइंड ना हो, बट है क्या? न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस होना वहां पर मस्ट है। ओके, फिर से देखिए, ऑस्ट्रिच एग क्या है? लार्जेस्ट सेल है, 170 mm का होता है। माइकोप्लाज्मा या प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म इसे हम कहते हैं, स्मॉलेस्ट सेल है, 0.1 माइक्रोन का होता है। Okay, each cell has smaller components called organelles, और जो सेल्स होती हैं उसमें स्मॉलर कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें ऑर्गेनल्स कहा जाता है। ओके, अब देखिए हम बात कर रहे थे कि थ्री मेन पार्ट्स होते हैं, तीन मेन पार्ट पाए जाते हैं एक सेल के अंदर। अब ये थ्री मेन पार्ट्स क्या हैं? पहला है आपका cell membrane. Cell membrane prokaryotic eukaryotic दोनों के अंदर ही पाई जाएगी। साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म भी आपको दोनों में ही मिलेगा। एंड न्यूक्लियस, न्यूक्लियस भी आपको दोनों के अंदर ही मिलेगा। वो बात अलग है, एक में डिफाइंड है और एक में डिफाइंड नहीं है, but nucleus is must present होना ही चाहिए। ओके, एंड ऑर्गेनल्स की बात करें तो ये केवल यूकैरियोटिक के केस के अंदर होते हैं। ओके, तो ये हमारा पहला पार्ट कंप्लीट है। यहाँ हमने सेल की हिस्ट्री देखी, सेल थ्योरी क्या होती है, सेल के टाइप्स क्या होते हैं और उन वो क्यों है, एंड कुछ फैक्ट्स देखे हमने सेल के रिगार्डिंग। ओके, नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम लोग देखेंगे ऑर्गेनल्स क्या होते हैं, कौन-कौन से ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं, क्या-क्या उनका फंक्शन होता है और सेल डिवीजन क्या होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद।